आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपना WordPress website का Speed Optimization कर सकते हो। और आज की इस वीडियो में मैं जो ट्यूटोरियल सिखाऊंगा इसको करने के बाद आपको ऐसा रिजल्ट मिल सकता है जैसे मुझे मिला है। मैंने एक्चुअली गूगल पेज स्पीड में जब चेक किया तो इसमें मुझे जो स्कोर मिला है 99 ऑन मोबाइल एंड डेस्कटॉप में मिला है 100। जी हाँ, ऐसा ही पेज का स्कोर आपको भी मिल सकता है। और इसके लिए आपको कौन सा तरीका अपनाना है, कौन सा सेटिंग करना है, वो सब कुछ आज के इस वीडियो में आपको जानने के लिए मिल जाएगा। तो बिना स्किप करके इस पूरा वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये है मेरा वेबसाइट। इस वेबसाइट का Speed Optimization शुरू करने से पहले मैं इसका स्पीड चेक करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गूगल पेज स्पीड में जब मैं गया और इस लिंक को यहाँ पे पेस्ट किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो स्कोर आया है काफ़ी अच्छा आया है, क्योंकि मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ जनरेट प्रेस प्रीमियम थीम, जो वर्डप्रेस के लिए one of the best theme है। तो अगर आप भी इस थीम को यूज़ करके अपना WordPress website बनाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं और इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप इस टाइप का वेबसाइट बना सकते हैं। और मैं और एक पेज को मैं टेस्ट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक ब्लॉग पोस्ट है जिसके अंदर काफ़ी सारे इमेज और वीडियो है। तो जब मैं इस पेज को टेस्ट किया तो इसका जो स्कोर आया काफ़ी ख़राब आया है, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऑप्टिमाइजेशन अभी करना है। तो अभी मेरा इस वेबसाइट का कोई भी ऑप्टिमाइजेशन नहीं किया है और उसके बाद मुझे ये रिजल्ट मिल रहा है। तो जब मैं ऑप्टिमाइजेशन स्टार्ट करूँगा उसके बाद मुझे क्या रिजल्ट मिलता है वो आपको आज की इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो सबसे पहले आपको जो काम करना होगा, अपना WordPress website को ओपन कर लेना है और आपको डैशबोर्ड में जाना है। और डैशबोर्ड में जाने के बाद आपको प्लगइन में जाना है और ऐड न्यू प्लगइन में जाना है। तो ऐड न्यू प्लगइन में जाने के बाद यहाँ पे आपको एक प्लगइन अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे चूज फाइल में जाइए और यहाँ पे आप देख सकते हैं WP Rocket नाम पे एक प्लगइन है। तो इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ और इंस्टॉल करने के बाद मैं इस प्लगइन को एक्टिवेट कर लेता हूँ। और यहाँ पे आप सेटिंग के अंदर आप देख सकते हैं WP Rocket plugin का ऑप्शन आ गया है। चलिए अब मैं बात करता हूँ कि प्लगइन आपको कहाँ से बाय करना है। तो इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर भी आप बाय कर सकते हैं। ये काफ़ी महंगा प्लगइन है, अगर आप इतना पैसा अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो आप हमारे वेबसाइट से भी बाय कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप चेक कर सकते हैं। और अगर आप ये चाहते हैं कि ये जो Speed Optimization प्रोसेस है हमारा टीम के तरफ से किया जाए तो उसका भी एक सर्विस अवेलेबल है, उसको भी आप चेक कर सकते हैं। चलिए आप इस ट्यूटोरियल्स में आगे बढ़ते हैं। तो Speed Optimization का जो सेटिंग है उसमें सबसे पहले आपको WP Rocket का कैच सेटिंग में आना होगा और इसके अंदर पहला जो ऑप्शन है enable caching for mobile device, इसको आपको ऑन कर देना है। और उसके नीचे और एक ऑप्शन मिलता है separate cache file for mobile devices, इसको ऑन करने का कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि आज के डेट में जितने भी थीम अवेलेबल है वो सभी मोबाइल रिस्पॉन्सिव है, तो इसके लिए आपको कोई सेपरेट कैच फाइल स्टोर करने का ज़रूरत नहीं है। उसके नीचे आपको यूज़र कैच का ऑप्शन मिलेगा, इसको इनेबल करने का कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपको नीचे आना है जिसमें आपको कैशिंग लाइफ स्पेन का ऑप्शन मिलेगा, इसमें टेन आवर्स है, इसको एडिट करके आपको ट्वेंटी फोर आवर्स कर देना है और उसके बाद यहाँ पे सेव चेंजेस में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको फाइल ऑप्टिमाइजेशन ऑप्शन में आना होगा, तो यहाँ पे सी एस एस फाइल का ऑप्शन मिलेगा। तो सी एस एस फाइल में सबसे पहले मिनीफाई सी एस एस फाइल का ऑप्शन है, इसको आपको चेक करके ऑन कर देना है और यहाँ पे एक्टिव मिनीफाई सी एस एस में क्लिक करना होगा।
उसके नीचे आपको मिलता है कंबाइन सीएसएस फाइल, तो इस ऑप्शन को आपको ऑन करने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ऑप्शन तभी आपको ऑन करना चाहिए जब आपको WordPress website H T T P two को सपोर्ट ना करे। तो आपको कैसे पता चलेगा आपका WordPress website H T T P two support करता है या नहीं? तो इसके लिए आपको इस वेबसाइट में आना होगा H T T P two dot pro. इस वेबसाइट में आने के बाद आपको इसमें आपका वेबसाइट का लिंक पेस्ट करके चेक करना है और चेक में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका रिजल्ट दे देगा fantastic this server support H T T P two. और आज की डेट में अधिकतर जो सर्वर है H T T P two support करता है, तो इसके लिए आपको इसको इनेबल करने का कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपको नीचे आना होगा और यहाँ पे ऑप्टिमाइज सी एस एस डिलीवरी जो ऑप्शन है इसको आपको ऑन कर देना है। और इसके नीचे आपको मिल जाएगा क्रिटिकल सी एस एस का ऑप्शन, तो इसके अंदर आपको अपना WordPress website का जो क्रिटिकल सी एस एस है उसको यहाँ पे पेस्ट करना होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको इस वेबसाइट में आना होगा, इसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आकर आपको अपना WordPress website के यहाँ पे लिंक को पेस्ट करना है और यहाँ पे जनरेट क्रिटिकल पाथ सीएसएस में क्लिक करना होगा। और उसके बाद यहाँ पे आपका WordPress website का जो क्रिटिकल सीएसएस है यहाँ पर जनरेट हो जाएगा। तो इस कोड को यहाँ से आपको सीधा कॉपी करना होगा और यहाँ पे आकर आपको पेस्ट कर देना है। और उसके बाद आपको नीचे आना है जावास्क्रिप्ट फाइल ऑप्शन में। तो इसके अंदर आपको वही सेम ऑप्शन जो है मिनीफाई जावास्क्रिप्ट फाइल, इसके अंदर आपको चेक करना है और एक्टिव मिनीफाई जावास्क्रिप्ट में क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपको नीचे पूछता है कि कंबाइन जावास्क्रिप्ट फाइल, तो इसको ऑन करने का कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा website H T T P two को सपोर्ट करता है। उसके बाद यहाँ पे आपको लोड जावास्क्रिप्ट का और एक ऑप्शन मिलता है, तो इसको आपको ऑन कर देना है। और इसको ऑन करने के बाद यहाँ पे कुछ जावास्क्रिप्ट फाइल को एक्सक्लूड करना है। अगर मैं इस एक्सक्लूड प्रोसेस को फॉलो नहीं करूँगा तो मेरा जो WordPress website का थीम है प्रॉपरली काम नहीं करेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपका जो वेबसाइट है इसको इनकॉग्निटो मोड में खोल लेना है और उसके बाद यहाँ पे पेज सोर्स में जाना है। और पेज सोर्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको कंट्रोल एफ प्रेस करना है, तो यहाँ पे एक सर्च करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है jQuery, J Q U E R Y. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो लिंक आ गया है हाईलाइट होकर। तो इनमें से सबसे पहला लिंक को यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आकर मैं पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद उसके नीचे दूसरा जो लिंक है इसको भी यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आकर पेस्ट कर देता हूँ। तो इसको पेस्ट करने के बाद नीचे आपको आना होगा और यहाँ पे आपको डिले जावास्क्रिप्ट एग्जीक्यूशन, तो इससे क्या होगा, आपका WordPress website के अंदर जितने भी जावास्क्रिप्ट फाइल है उसको डिले करेगा। पहले आपका मेन कंटेंट को लोड करेगा, उसके बाद आपका जावास्क्रिप्ट फाइल को लोड करेगा। तो इस सेटिंग को ऑन करने से आपका जो WordPress website है उसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा स्पीड मिल जाएगा, जिससे आपका एसईओ और Speed Optimization में आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे सेव चेंजेस में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको मीडिया ऑप्शन में आना होगा और मीडिया ऑप्शन में आने के बाद सबसे पहला ऑप्शन जो होता है लेजी लोड, इसके अंदर आपको इन सभी ऑप्शन को ऑन कर देना है, जैसे एनेबल फॉर इमेजेस और enable for iframe and video और replace YouTube iframe with preview image. तो इन तीनों के तीनों ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है और नीचे आना है इमेज डायमेंशन, इसके अंदर ऐड मिसिंग इमेज डायमेंशन इस ऑप्शन को भी ऑन कर देना है और उसके नीचे जो डिसेबल वर्डप्रेस एम्बेडेड इसको भी आपको ऑन कर देना है और उसके बाद यहाँ पे सेव चेंजेस में क्लिक करना है। तो उसके बाद आपका जो मीडिया सेटिंग है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा।
उसके बाद आपको इसके नीचे मिलता है प्रीलोड ऑप्शन, इसके अंदर आपको एक्टिव प्रीलोडिंग इस ऑप्शन को ऑन रहने देना है। और उसके बाद नीचे आपको प्रीलोड लिंक, इसके अंदर इनेबल लिंक प्रीलोडिंग, इसको भी आपको ऑन कर देना है और नीचे आकर सेव चेंजेस में क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको आना है डेटाबेस ऑप्शन में। डेटाबेस ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे आपको डेटाबेस क्लीन अप करने का ऑप्शन मिलेगा। तो इसमें आपको सबसे पहला पोस्ट क्लीन अप का ऑप्शन है, क्योंकि हम जब पोस्ट करते हैं तो उस टाइम हम कुछ auto draft post, trash post और पोस्ट रिवीजन इसको हमारे डेटाबेस के अंदर स्टोर करते हैं। तो बीच बीच में आपको क्लीन करना चाहिए। और क्लीन करने के लिए जैसे मेरा अगर पोस्ट को क्लीन अप करना है जो मेरा काम की है नहीं, तो इसके लिए यहाँ पे मैं क्या करूँगा, रिवीजन, ऑटो ड्राफ्ट और ट्रस्ट पोस्ट, इन तीनों ऑप्शन को चेक करेंगे और नीचे आकर यहाँ पे सेव चेंजेस में क्लिक कर देंगे। और इसके बाद क्या होगा, हमारे WordPress website के अंदर जितने भी रिवीजन पोस्ट था, ऑटो ड्राफ्ट पोस्ट था और ट्रस्ट पोस्ट था, वो सभी के सभी डिलीट हो जाएगा और उसके बाद हमारा जो डेटाबेस है वो क्लीन अप हो जाएगा। उसी सेम तरीके से आप यहाँ पे कमेंट में भी कर सकते हैं। तो इस प्रोसेस को आप वीकली एक बार कर सकते हैं जिससे आपका डेटाबेस क्लीन अप हो सके। इसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और इसमें आपको मिल जाएगा एड ऑन्स। एड ऑन्स के अंदर आपको काफ़ी सारे एड ऑन्स मिल जाएगा। तो इनमें से एक इंपॉर्टेंट एड ऑन्स है Cloudflare. अगर आप अपना WordPress website के अंदर Cloudflare को यूज़ करते हो तो आपको इस एड ऑन को यूज़ करना चाहिए। और इस एड ऑन को यूज़ करने के लिए आपको सिंपल इसको यहाँ से एनेबल कर देना है। लेकिन मैं एक इंपॉर्टेंट बात कहना चाहूँगा, अगर आप अपने WordPress website के अंदर Cloudflare यूज़ नहीं करते हो तो अभी तक मैंने जितना सेटिंग किया है आपको उतना ही करना है, इससे एक्स्ट्रा कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो लोग Cloudflare यूज़ करते हैं उसको इस स्टेप को फॉलो करना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले मैं इस ऑप्शन को ऑन कर दिया और उसके नीचे यहाँ पे मॉडिफाई ऑप्शन में क्लिक करना होगा और इसके अंदर आपको Cloudflare का जो क्रेडेंशियल है यहाँ पे एंटर करना होगा, जैसे ग्लोबल एपीआई की, अकाउंट ईमेल आईडी और जोन आईडी। तो इसके लिए मैं Cloudflare अकाउंट के अंदर लॉगिन कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा ये website है, इसको मैं यहाँ पे खोल लूँगा। तो इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको नीचे मिल जाएगा जोन आईडी। तो यहाँ से मैं जोन आईडी को कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आकर मैं पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे गेट योर एपीआई टोकन इसमें क्लिक करता हूँ और नीचे आपको मिल जाएगा ग्लोबल एपीआई की। तो यहाँ पे मैं व्यू में क्लिक करूँगा और यहाँ पे मेरा पासवर्ड को एंटर करूँगा और यहाँ पे जो चेक बॉक्स आएगा इसको मैं चेक करूँगा और उसके बाद व्यू में क्लिक कर दूँगा। तो मुझे यहाँ पे मिल गया है मेरा ग्लोबल एपीआई की। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पे आकर मैं पेस्ट कर दूँगा ग्लोबल एपीआई की में। उसके बाद मेरा जो अकाउंट ईमेल आईडी है यहाँ पे मैं एंटर कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे मैं सेव चेंजेस में क्लिक करूँगा। अभी सेव चेंजेस में क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक एरर आ रहा है, तो इस एरर को फिक्स करने के लिए मुझे प्लगइन में जाना होगा। ज़रूरी नहीं कि ये एरर आपको भी आए, लेकिन मैं यहाँ पे Cloudflare का जो ऑफिशियल प्लगइन है इसको पहले से मैं इंस्टॉल करके रखा था, तो इसको मैं सिंपली यहाँ पे डीएक्टिवेट करूँगा और उसके बाद यहाँ पे WP Rocket में जाऊँगा और एक्सटेंशन के अंदर जाके यहाँ पे जो Cloudflare है यहाँ पे मॉडिफाई ऑप्शन में क्लिक करके और यहाँ पे आकर मैं सेव चेंजेस में अभी क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सेव हो गया है। तो अभी मैंने मेरे इस प्लगइन के तरफ से जो भी सेटअप करना था वो कर दिया। अभी हमें Cloudflare अकाउंट के अंदर कुछ सेटअप करना है। Cloudflare अकाउंट के अंदर सेटअप करने के लिए मैं फिर से यहाँ पे बैक करता हूँ और इस वेबसाइट को मैं फिर से यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे मिलेगा स्पीड ऑप्शन, तो स्पीड ऑप्शन में क्लिक करना होगा और उसी के नीचे आपको मिल जाएगा ऑप्टिमाइजेशन। तो ऑप्टिमाइजेशन में जाने के बाद यहाँ पे आप नीचे आइए और यहाँ पे ऑटो मिनीफाई का ऑप्शन मिलेगा, जिसके अंदर आपको जावास्क्रिप्ट, CSS और HTML का ऑप्शन मिलेगा। तो इन तीनों के तीनों ऑप्शन को आप ऑन कर दीजिए। उसके बाद आपको और थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पे आपको रूल्स का ऑप्शन मिलेगा, तो रूल्स में क्लिक कीजिए और इसमें आपको पेज रूल का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको फ्री में तीन पेज रूल ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा। तो मैं यहाँ पे बता देता हूँ कौन से तीन पेज रूल यहाँ पे ऐड करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे ऐड रूल में क्लिक कीजिए और यहाँ पे आकर आपको इस लिंक को पेस्ट करना है और यहाँ पे आपको अपना डोमेन नेम को पेस्ट करना है और नहीं यहाँ पे आपको डब्ल्यू डब्ल्यू ऐड करना है और नहीं आपको H T T P S add करना है। जो रेड पोजीशन है उसके अंदर आपको अपना डोमेन नेम एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऐड पेज रूल के अंदर जो सेटिंग है इसके अंदर आपको क्या करना होगा, सबसे पहले ब्राउज कैच टी टी एल इसमें आपको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे ए डे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे और एक सेटिंग ऐड करना है कैशिंग लेवल, इसके अंदर आपको कैच एवरीथिंग सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे इसको आपको सेव कर देना है। उसके बाद आपको और एक पेज रूल ऐड करना है, तो इसमें आप क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे आकर इस लिंक को आप पेस्ट कर दीजिए। तो जो रेड कलर का पोजीशन है यहाँ पे आपका डोमेन नेम ऐड करना होगा और इसमें भी आपको डब्ल्यू डब्ल्यू ऐड करने का कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपको सबसे पहला जो सेटिंग ऐड करना होगा ब्राउज़र इंटीग्रिटी चेक, उसके बाद इसको आप ऑन कर दीजिए। उसके बाद दूसरा जो सेटिंग ऐड करना होगा ब्राउज़र कैच टी टी एल, इसमें आपको थर्टी मिनट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद और एक सेटिंग ऐड करना है ऑलवेज ऑनलाइन, तो इसको आपको ऑफ कर लेना है, इसको ऑन करने का कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद और एक सेटिंग ऐड करना है सिक्योरिटी लेवल, इसको आपको हाई सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको और एक सेटिंग ऐड करना है जिसमें आपको कैचिंग लेवल सिलेक्ट करना है और इसको आपको बाईपास कर देना है। उसके बाद आपको और एक सेटिंग ऐड करना है जिसको आपको डिसेबल ऐप को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद और एक सेटिंग ऐड करना है जिसके अंदर आपको डिसेबल परफॉर्मेंस को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सेव में क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें और एक पेज रूल ऐड करना होगा, तो इसमें आप ऐड कीजिए और यहाँ पे आकर इस लिंक को पेस्ट कीजिए। तो इसमें भी आपको अपना डोमेन नेम को रिप्लेस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे एक सेटिंग ऐड करना होगा ब्राउज़र इंटीग्रिटी चेक, उसके बाद यहाँ पे इसको ऑन कर दीजिए। उसके बाद दूसरा सेटिंग ऐड करना होगा ब्राउज़र कैच टी टी एल, इसमें आपको थर्टी मिनट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको और एक सेटिंग ऐड करना होगा ऑलवेज ऑनलाइन, तो इसको आपको ऑफ ही रहने देना है। उस, उसके बाद आपको और एक सेटिंग ऐड करना है सिक्योरिटी लेवल, इसमें आपको हाई सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको और एक सेटिंग ऐड करना है कैचिंग लेवल, इसके आपको बाईपास कर देना है। उसके बाद आपको और एक सेटिंग ऐड करना है डिसेबल ऐप, इसके बाद आपको और एक सेटिंग ऐड करना है डिसेबल परफॉर्मेंस, उसके बाद यहाँ पे नीचे सेव में क्लिक कर देना है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम एक एक करके तीन पेज रूल को ऐड कर लिया है। तो आपको इस प्रोसेस को फॉलो करके इन तीनों पेज रूल को ऐड कर लेना है। उसके बाद हमारा यहाँ पे जो सेटिंग है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, हमने अभी जो Speed Optimization किया है इसका रिजल्ट क्या मिलता है एक बार चेक कर लेते हैं। ऑप्टिमाइजेशन के बाद वेबसाइट का स्पीड चेक करने के लिए मैं यहाँ पे गूगल पेज स्पीड को खोल लिया और यहाँ पे आकर लिंक को पेस्ट करके एनालिसिस में क्लिक किया और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका रिजल्ट आ गया है। अभी मैंने यहाँ पे जो लिंक पेस्ट किया था वो होम पेज का लिंक था और इसमें मुझे जो स्कोर मिला है 95 ऑन मोबाइल एंड 99 ऑन डेस्कटॉप, जो काफ़ी अच्छा है। लेकिन हम और एक पेज को टेस्ट करेंगे। यहाँ पे जैसे एक ब्लॉग पोस्ट है, इसके अंदर काफ़ी सारे इमेजेस हैं, तो इसको लोड होने में कितना टाइम लगता है वो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। तो फिर से मैं यहाँ पे इस लिंक को पेस्ट करूँगा और एनालाइज में क्लिक करूँगा और उसके बाद यहाँ पे इसका रिजल्ट आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो रिजल्ट आया काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यहाँ पे मोबाइल में जो स्कोर मिल रहा है 99, जो बहुत ही अच्छा है, और डेस्कटॉप में मिल रहा है 100। जी हाँ, 100 में 100 मिल रहा है। तो इसके अंदर इतने सारे इमेज होने के बाद भी इसका जो Speed Optimization है काफ़ी अच्छा मिला है। अभी हम क्या करेंगे, जीटी मैट्रिक्स में जाएंगे और इस लिंक को पेस्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे टेस्ट करेंगे और टेस्ट करने के बाद आप देख सकते हैं इसका जो रिजल्ट है यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जीटी मैट्रिक्स के अंदर जो हमें रिजल्ट मिला है काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जो यहाँ पे ग्रेड मिला है, ए ग्रेड मिला है और परफॉर्मेंस मिला है 98, जो काफ़ी अच्छा है और लोडिंग टाइम भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे मिला है। तो ओवरऑल अगर गूगल पेज स्पीड की बात करें या जीटी मैट्रिक्स की बात करें, इसमें जो रिजल्ट मिला है काफ़ी इंटरेस्टिंग मिला है और जो आपको हेल्प करेगा अपना WordPress website का Speed Optimization में, वो मैंने यहाँ पे दिखा दिया है। आशा रखता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्प करेगा। अगर आप चाहते हैं कि ये WP Rocket या इसका जो ऑप्टिमाइजेशन प्रोसेस है अगर हमसे कराना चाहते हैं तो उसका सर्विस भी अवेलेबल है, और अगर आपको WP Rocket plugin चाहिए कम प्राइस के अंदर, वो भी आप यहाँ से बाय कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर अपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।